राजस्थान की फेमस प्याज वाली कढ़ी, नाम सुनते ही हम्म हम्म मुंह में पानी आ गया ना मेरे जैसे। तो आज मैं वही टेस्टी मुंह में पानी आने वाली pyaj ki kadhi लेकर आई हूँ कुछ सीक्रेट राज टिप्स के साथ। तो ये वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि एक भी स्टेप छोड़ दोगे तो ये राजस्थानी वाली टेस्टी pyaj ki kadhi आपकी नहीं बनेगी। तो देर किस बात की, चलिए ये टेस्टी मुंह में पानी आने वाली कढ़ी बनाना शुरू कर लेते हैं। राजस्थानी pyaj ki kadhi बनाने के लिए सबसे पहले एक लीटर छाछ लेंगे। आप घर पे भी तैयार कर सकते हो। जो दही है उसमें पानी मिलाइएगा और फेंट लीजिए तो छाछ बनकर तैयार हो जाएगी। इसे इंग्लिश में बटर मिल्क भी कहते हैं। एक लीटर छाछ के अकॉर्डिंग सारा मेजरमेंट देखेंगे। अगर आपके पास छाछ खट्टी है तो आप केवल आधा लीटर छाछ लीजिएगा। मैंने फ्रेश एक लीटर छाछ ली है। इसमें डेढ़ कटोरी बेसन की ऐड करेंगे। बेसन ना हो तो आप इसकी जगह आटा भी ले सकते हो, तो वो आटे वाली pyaj ki kadhi हो जाएगी। मोटे कण वाला बेसन मत लीजिएगा, बारीक कण वाला बेसन लेंगे। कुछ लोग इस बेसन को छानते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि कढ़ी बनाने के लिए छानने की नेसेसरी होती है। आप भी छानने की फालतू मेहनत मत कीजिएगा। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे बेसन और छाछ को। एक दो लम्स भी नहीं होने चाहिए। स्मूथ आपको फेंटना है और अच्छे से मिक्स करना है। अगर लम्स गुठलियाँ रही तो पकेगी अच्छे से नहीं और टेस्टी कढ़ी भी नहीं बनेगी। और ये देखिए, मैंने बेसन और छाछ को अच्छे से मिला लिया है। आधा लीटर पानी डालेंगे। पानी का कोई फिक्स मेजरमेंट नहीं होता है, नेसेसरी के अकॉर्डिंग इसमें पानी लगता है, लेकिन अभी स्टार्टिंग में मैं इतना सा ही पानी ऐड कर रही हूँ। अब नीचे से गैस ऑन करके दो टेबल स्पून ऑयल लेंगे। कढ़ी है तो इसमें ज़्यादा ऑयल नहीं लगेगा, इसलिए आप कम क्वांटिटी में तेल लीजिएगा। तेल को गरम करेंगे। तेल जैसे ही गरम होगा इसमें जीरा, दो लौंग, तीन चार काली मिर्च, सौंफ, साबुत धनिया हाफ हाफ टी स्पून, दो प्याज छोटे छोटे साइज में कट कर लीजिएगा। मसाले में आप मीठे नीम के पत्ते, तेज पत्ते, थोड़ी सी दालचीनी भी ऐड कर सकते हो। इनमें से कोई सा मसाला ना हो तो लीव भी कर सकते हो, क्योंकि अपन ये pyaj ki kadhi बना रहे हैं, स्वाद इसमें ज़्यादा प्याज का आएगा।
अब pyaj ki kadhi में क्या होता है कि कुछ को ये जो मसाले डालते हैं ना, सौंफ, साबुत धनिया, ये ज़्यादा क्वांटिटी में आए तो वो अच्छी लगती है। कुछ को लगता है कि कम क्वांटिटी में आए तो उन्हें वो टेस्टी लगती है। तो आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा सौंफ और साबुत धनिया। बातों ही बातों में अपने प्याज गोल्डन ब्राउन कलर के क्रिस्पी क्रिस्पी तैयार हो चुके हैं। अब इसमें हाफ कप पानी का ऐड करेंगे, क्योंकि जो भी मसाले अब इसमें ऐड करने वाले हैं वो बिल्कुल भी जलने नहीं चाहिए। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर। साबुत धनिया पाउडर ऐड मत कीजिएगा, वो टेस्टी नहीं लगेगा। और इन्हें मिक्स करके इस मसाले को पका लेंगे। यहाँ पर छोटी सी बात ध्यान में रखिएगा, पहले आपको लाल मिर्च पाउडर और टर्मरिक पाउडर को पका लेना है। एक छोटी सी बात आप हमेशा याद में रखिएगा, अगर गाढ़ी कंटेंसी की सब्ज़ी बना रहे हो तो ज़्यादा तेल लगेगा और थिक सब्ज़ी बना रहे हो तो कम तेल लगेगा। ये मसाला पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगाएगा और ये मसाला पककर तैयार हो चुका है। मार्केट वाले इसमें कसूरी मेथी भी ऐड करते हैं, मेरे पास है नहीं तो मैं लीव कर दी कसूरी मेथी। आपके पास हो तो ज़रूर ऐड कीजिएगा। मसाले को ऐसे चलाते रहना है। फिर इसमें जो अपन ने बेसन और छाछ का घोल तैयार किया है वो ऐड करेंगे। छोड़ना नहीं है आपको, ऐसे स्टर करते हुए ऐड करते जाना है। जब तक एक बार इसमें उबाल ना आ जाए ऐसे कंटिन्यू स्टर करते रहना है। इसके दो रीज़न हैं, एक तो ये पेंदे के चिपक जाएगी अगर एक बार इसमें उबाल नहीं आया तो, दूसरा इसमें गुठलियाँ गुठलियाँ बन जाएगी आप इसे छोड़ दोगे तो। इसलिए जब तक एक बार उबाल ना आ जाए आपको ऐसे धीरे धीरे स्टर करते रहना है। एक दो बार उबाल आ चुका है। अब ये देखिए खुद ही अपने आप ही गाढ़ी कंटेंसी की होना स्टार्ट हो गई है। जब ऐसी गाढ़ी कंटेंसी की होना स्टार्ट हो जाए तब आप इसमें पानी ऐड कर लीजिएगा। अगर गाढ़ी कंटेंसी की नहीं हो रही है, थिक ही है, तो आप इसमें और एक्स्ट्रा पानी ऐड मत कीजिएगा। ये सफ़ेद झाग आपको जो दिख रहे हैं ना, वो छाछ के हैं। जब तक ये ख़त्म ना हो जाए पूरे के पूरे झाग, तब तक आपको इसे पकाना है। अब आप इसे बीच बीच में चलाते रहिएगा, छोड़ सकते हो क्योंकि एक दो बार इसमें उबाल आ चुका है। झाग ख़त्म हो चुके हैं, तेल ऊपर आ चुका है। ऊपर से इसमें लहसुन ऐड कर लीजिएगा क्रश करके।
हरे धनिए की पत्तियां हो तो हरे धनिए की पत्तियां भी ऐड कर सकते हो। एक मिनट तक इसे चलाएंगे कि जो कच्चा लहसुन अपन ने ऐड किया है वो पक जाए। अगर आप ये कढ़ी कचौरी समोसे को मिलाकर खाना चाहते हो या इसमें डालकर खाना चाहते हो कोई फास्ट फूड जैसे पकौड़े की कढ़ी ऐसे बनाना चाहो तो आप इसे थिक कीजिएगा। सबसे लास्ट में टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड करेंगे डेढ़ चम्मच। एक मिनट हो चुकी है, अब अपन नीचे से गैस बंद कर देंगे और ये लीजिए अपनी टेस्टी सी कढ़ी बनकर तैयार हो चुकी है। कढ़ी की कंटेंसी देखिए, ना तो मैंने ज़्यादा थिक की है ना ही ज़्यादा गाढ़ी कंटेंसी की रखी है। कढ़ी की एक और ख़ास बात है, ये जब ठंडी हो जाती है तो अपने आप ही हल्की सी और गाढ़ी कंटेंसी की हो जाती है। ये कढ़ी आप किसी फास्ट फूड के साथ खाइए या पूड़ी परांठे किसी के साथ भी खाएंगे ना तो बड़ी टेस्टी लगेगी। मुझे उम्मीद है जो मैंने आपको pyaj ki kadhi का मेजरमेंट बताया है वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। फिर भी अगर मन में कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। लेकिन जाने से पहले अगर आपको मेरी ये कढ़ी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।